साल का आखरी चंद्ग्रहन खत्म हो गया चंद्ग्रहन आंशिकतोर पर रात 11 बचकर 31 मिनट से शुरू हुआ हलाकि भारत में इसे देर रात 1 बचकर 5 मिनट पर देखा गया जो सुभा 2 बचकर 24 मिनट पर खत्म हो गया देशभार में इस अद्भुत नजारी को देखा गया जिसने भी इस खगोलिय घटा को देखा वो बेहत खुश नजर आया हिंदु धर में चंद्ग्रहन को अशुबकाल माना जाता है मानता है कि इसमें वातावरण, घर, खाने की चीजे और शरीर अशुद हो जाता है इसलिए ग्रहन खत्म होने के बाद शुद्धी के लिए कुछ विशेश कारे जरूर करने चाहिए जो तिस शास्त्र के मताबिक विशेश कारे करने से चंद्रमा के दोश दूर हो जाते हैं और ग्रहन का अशुब असर नहीं पड़ता चंद्र ग्रहन के अशुप प्रभाव को खत्म करने के लिए ग्रहन के तुरंत बाद पूरे घर में नमक का पोछा लगाए और पूरे घर में गंगा जल का छिड़काव करें ग्रहन के दोरान शरीर भी अशुद हो जाता है इसलिए शास्त्रों में ग्रहन के बाद इसनान करने को कहा गया है किसी पवित्र नदी में इसनान करें या फिर घर में ही नहाने के पानी में गंगा जल डाल कर इसनान करें ग्रहन के दोरान पहने कपड़ों को भी धोले, अब मंदिर और घर में पूजास्तल पर भी गंगा जल छिड़के, भगवान की मूर्तियों को शुद जल से इस्नान कराएं, भगवान की पूजा के बाद ब्रह्मन को दान दक्षिना दें, चंद्र ग्रहन के बाद चंद्रमा स संबंदित चीजों का दान जरूर करें, जैसे चावल, घी, आटा, सफेद वस्त का दान करें, ग्रहन खत्म होने के बाद कासे की कटोरी में घी भर कर, तामी का सिक्का डाले, और फिर उसमें अपना मू देखकर इसे दान करें, चंद्र ग्रहन खत्म होने के बाद गाए को ताजा रोटी बना कर जरूर खिलाएं, गाए को रोटी खिलाने से शुपल की प्राप्ती होती है, मानता ये भी है कि गाए को भोजन कराने से सभी तरह के दोशों से छुटकारा मिलता है, बहरहार देश भर के मंदिर जो चंद्र ग्रहन शुरू होने से पहले बंद कर दिय गए थे उसे विदी विदान और पूजा पाट करते हुए खोल दिया गया भले ही विज्ञान इसे अंतरिक्ष में हुई एक सामाने घटना से देखता हो लेकिन जोतिश विज्ञान इसे शुब अशुब घटनाओं से जोड़ता है इसलिए जोतिश शास्र में दिये गए सभ अगर आपने भी इन में से कोई उपाय ना किया हो तो आगे से जरूर ध्यान में रखिएगा